Hello friends and welcome to the Exams Made Simple. So we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 18th of June 2024. 18 जून 2024 का The Hindu Newspaper Analysis देखेंगे। आज I think ozone day भी है तो एसी थोड़ा कम चलाएँ, लेट्स <laughs> इसके गैप को भरने की कोशिश करते हैं ओजोन को। कम से कम क्लाइमेट चेंज नहीं रोक पा रहे हैं तो ओजोन को तो बचा लें, है ना। दूसरा, आपने prelims यूपीएससी का देख लिया होगा पेपर, आप लोगों ने डिसाइड कर लिया होगा कि आपको आगे तैयारी कैसे करनी है, कैसे नहीं करनी है। जो लोग थोड़ा हताश हैं, निराश हैं, उनके लिए एक बात ही बता रहा हूँ कि देखो, लाइफ गोज ऑन, लाइफ रुकती नहीं है किसी चीज़ के लिए। और अपनी हैप्पीनेस को ना, अपनी खुशियों को और अपने जो एम्स हैं, एम्बिशंस हैं, उनको किसी एक चीज़ से बांध करके मत रखिएगा आप लोग कभी। क्योंकि क्या होता है कि जब हम किसी एक चीज़ पे इतने डिपेंडेंट हो जाते हैं ना कि उसके बिना काम ही नहीं चल पाता, फिर हम सर्वाइव नहीं कर पाते हैं अगर वो चीज़ नहीं मिलती है तो। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप सर्वाइव ना कर पाएँ, और इसलिए इसको उतनी ही तवज्जो देनी है जितना कि ज़रूरी हो, है ना। अगर लग रहा है कि नहीं यार ये लाइफ से बड़ा होता जा रहा है तो उसको फिर करने का कोई मतलब नहीं है। हाँ, अगर आपको लगता है कि ठीक है, let's give one more attempt, तो उसको ज़रूर दीजिए, है ना। That, that is how it should work. It should not take away your happiness, it should not take away your morale, it should not take away your life like that, है ना। तो please do that from your end. आप दोबारा से उठिए, दोबारा से खड़े होइए, कोई दिक्कत नहीं है, होता है, एग्जाम ऐसे ही होगा, है ना। कभी अच्छा जाएगा, कभी बुरा जाएगा, कभी हो सकता है लगातार तीन बार बुरा जाए, चौथी बार सही जाएगा ना। तो इसको, उसको अपने आप को उसके लिए नहीं तड़पाना है। और जो लोग अच्छा करना चाहते हैं उनके लिए बिल्कुल ऑल द बेस्ट है मेरी तरफ से फिर से। और मैं आपको एक बार और बता दूं, जैसे हमने कोर्स के लिए बताया था कि बीस तारीख से पहला बैच जो है वो ऑलरेडी फिल हो चुका है, तो उसमें तो अब रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएंगे। Second batch जो है 1 July से हम स्टार्ट करने वाले हैं prelims कोर्स का ही, आठ से दस दिन का समय रहेगा आपके पास अभी। उसके बाद हम फिर से 1 July से रिकूप करेंगे। और पूरे देखो लास्ट ईयर का पेपर जो मैंने पढ़ाया था, चूंकि मैंने डिटेल में पढ़ाया था, डीप पढ़ाया था, इसलिए आइसोथर्म्स और ये सारी चीज़ें, रेड ड्वार्फ और वाइट ड्वार्फ, ब्लैक ड्वार्फ, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई हुई थी, है ना। तो जो लोग ज्वाइन किए थे वो इस चीज़ के लिए मतलब गवाही दे सकते हैं, वो बता सकते हैं कि मैंने पढ़ाई थी कि नहीं पढ़ाई थी। और पेपर वैसे ही आएगा, मैंने बताया था आपको कि देखो पेपर तो इन्हीं चीज़ों में से आएगा और बाहर से कहीं से नहीं आएगा। तो स्टैटिक पार्ट आया, देखो पूरी चीज़ें आई जो हमने पढ़ाई। बाकी पॉलिटी तो बहुत आसान आई थी, तो हर किसी ने पढ़ाया होगा, मैंने भी पढ़ाया था वो सारी चीज़ें, तो वो आपके बेनिफिट के लिए रहेगा। और इस बार भी हम कुछ ऐसा ही करेंगे और ज़्यादा अच्छे से पढ़ाएंगे। तो अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट में लिंक है, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टॉलमेंट्स में आप पेमेंट कर सकते हैं, तो आप देख लीजिए, अगर आपको इंटरेस्ट है तो you can join from there. Start करते हैं आज का न्यूज़पेपर एनालिसिस, देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। और देखो करंट अफेयर्स तो बिल्कुल श्योर रहो, मैंने पहले भी कहा था करंट अफेयर्स कुछ भी ऐसा नहीं आएगा जो हमने नहीं पढ़ाया हो। सूडान मैंने आपको पढ़ाया था, आ, सूडान के कन्फ्लिक्ट के बारे में बताता था मैं रोज आपको। अर्जेंटीना में वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस थी, ये मैंने एग्जैक्टली यही सेंटेंस बोला था कि अर्जेंटीना में इस समय वर्स्ट इकोनॉमिक, क्योंकि यही न्यूज आइटम ही था, यही न्यूज आर्टिकल था, Argentina faces the worst वो वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस, तो वो मैंने आपको बताया हो। तो करंट अफेयर्स जब भी आएगा ना तो ऐसे कुछ आएगा, तो और वो हम उसके लिए तैयार रहते हैं, वो हमारा तैयार रहता है। तो करंट अफेयर्स में जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उसके बाहर आपको दो-दो घंटे तीन-तीन घंटे देने की आवश्यकता नहीं है। स्टॉप वेस्टिंग your time. मैंने पहले भी कहा है कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ that is more than enough. अगर आप सिर्फ इतना पढ़ रहे हैं और इसके नोट्स बना ले रहे हैं ना, तो आपको इसके बाहर कुछ झांकने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो all the best now for the next year's attempt. Let's start with the analysis. सबसे पहले जो news article exam point of view से हम डिस्कस करेंगे, मैं आपके दादाजी और या आपके मतलब उनके लिए पेपर नहीं बनाता हूँ, मैं आपके स्टूडेंट्स मतलब जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बना रहा हूँ। तो दादाजी को जरूर इंटरेस्ट हो सकता है कि कहाँ पे एक्सीडेंट हुआ, कहाँ पे क्या हुआ, लेकिन आपको नहीं होना चाहिए। सबसे पहली न्यूज देखो, यहाँ पे लिखा है Rahul Gandhi keeps Raebareli, Priyanka for Wayanad. अब आपको लगेगा सर ये भी तो इंपॉर्टेंट नहीं है, देखो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसमें जो एक अंडरलाइनिंग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि अगर दो सीट पे आपका सिलेक्शन हो जाता है तो फिर आपका आपका आगे क्या होता है। तो सबसे पहला सवाल तो ये कि क्या आप तीन सीट पे सिलेक्शन, तीन सीट से चुनाव लड़ सकते हैं क्या, या चार सीट से चुनाव लड़ सकते हैं क्या? तो नहीं, आप दो सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। आ, ऐसा रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में ऑलरेडी है, है ना। You can fight the election from two seats, है ना, और ये चीज प्रावधान already representation of peoples act में है। तो अगर एक व्यक्ति, if if a person is elected simultaneously to both the Rajya Sabha and Lok Sabha, मान लो आप, अगर आप अब राज्यसभा और लोकसभा दोनों के लिए सेलेक्ट हो जाते हो तो क्या होगा? तो इसका मतलब ये होगा कि आपको 10 दिनों के अंदर चूज करना पड़ेगा कि आप कौन सी सीट को रखना चाहते हो, which seat you want to hold. Suppose करो कोई व्यक्ति राज्यसभा की सीट में भी सेलेक्ट हो गया और लोकसभा की सीट में भी सेलेक्ट हो गया, है ना, तो आपको चूज करना पड़ेगा कि which seat you want to hold. और अगर आपको इसके लिए कितना टाइम मिलता है, तो इसके लिए आपको 10 दिन का समय मिलता है, 10 days time you get from this. और अगर आप, अगर आप नहीं चूज करते हो, failing the 10 days window, अगर आप फेल करते हो, the seat in Rajya Sabha will fall vacant. तो इस 10 दिन के पीरियड के बाद आपकी राज्यसभा की सीट ऑलरेडी चली जाएगी, ठीक है ना। तो that is the thing which is thing. And एक बार आपने कोई चॉइस कर दी तो वो फाइनल होती है, the choice once initiated is final, है ना। तो make sure you understand this thing and you write down in your notes as well. Second अगर है, अगर कोई इंडिविजुअल कंटेस्ट करता है दो पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसी से, जैसे कि राहुल गांधी ने किया, वायनाड से भी किया, रायबरेली से, सॉरी वायनाड से भी किया, रायबरेली से तो किसी, रायबरेली से भी किया था, हाँ रायबरेली से उन्होंने ही किया था। तो अगर कोई व्यक्ति जो है कंटेस्ट करता है फ्रॉम टू पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसीज, ठीक है ना, तो और अगर दोनों सिलेक्ट हो जाता है तो उसको किसी एक से रिजाइन करना पड़ेगा 14 दिन के अंदर। He has to resign one seat within 14 days of the declaration of result. अगर 14 दिन के अंदर वो फेल करता है from resigning, then both of his seats fall vacant, दोनों सीटें खाली हो जाती है। तो that is one of the very important rules in the representation of people's act. अब ये भी याद रखना कि ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड नहीं है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड नहीं, कहाँ मेंशन्ड है? ये मेंशन्ड है आपका रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट में। तो मैंने आपको दो केसेस अभी बताए हैं, एक तो राज्यसभा और लोकसभा में अगर कोई इलेक्ट हो जाता है तो 10 दिन का समय मिलता है, और अगर दो सीट मिल जाती है उसको एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी, मतलब दो सीट मिल जाती है, दो कॉन्स्टिट्यूएंसीज मिल जाती हैं लोकसभा के इलेक्शन में, तो दोनों खाली हो जाएंगे अगर 14 दिन में उसने नहीं बताया कि कौन सी ज्वाइन करनी है तो। और इस बार ये आपको समझना है, I hope you got clarity regarding that as well. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल है जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। तो you can move ahead with me, आप बिल्कुल मेरे साथ आगे बढ़ सकते हैं। हालांकि बीच में आज साइंस का पेज आएगा, बट साइंस के पेज में कोई खास न्यूज़ आर्टिकल नहीं आया है, तो वो भी मैं आपको दिखा दूंगा, आपको ऐसा नहीं कि कोई चीज़ दिखाऊं ना मैं। अ, दूसरी जो न्यूज़ हम डिस्कस करेंगे वो है कांग्रेस ने कहा है कि भाई कैंसिल करो the green nod which has been given to the Great Nicobar project. अब ये तो समझ में आ गया कि अंडमान एंड निकोबार से रिलेटेड है। अब हुआ क्या है देखो एक्चुअली कि 72,000 करोड़ का एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है जो कि चल, अ, शुरू होने वाला है अंडमान एंड निकोबार रीजन में। स्पेशली इसको कहा जाता है द ग्रेट निकोबार प्रोजेक्ट, ठीक है ना। और इस प्रोजेक्ट में क्या किया जाएगा, ऑब्वियसली बात है इसमें ट्रांसशिपमेंट पोर्ट बनाया जाएगा, इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया जाएगा, टाउनशिप डेवलपमेंट होगा, 450 एमवीए का gas and solar based power plant होगा आइलैंड पे, है ना। This the project is expected to be spread over 130 square kilometre of pristine forest. अब ऑब्वियसली बात है अंडमान एंड निकोबार रीजन है, फॉरेस्ट रीजन है, तो उसको भी, उसका भी क्लियरेंस होगा, तो इसको इन्वायरमेंटल क्लियरेंस दिया जा चुका है, which is one of the most important prerequisite for, uh, for that, है ना। तो अब क्लियरेंस तो दिया जा चुका है। एंड, uh, अब आप ये सोचो कि, अ, इसको क्यों रोक रहे होंगे, तो इसको रोक रहे हैं क्योंकि उनका ये कहना है कि भाई बहुत ही, अ, जो वो रीजन है वो बहुत ही ज़्यादा फ्रेजाइल इकोसिस्टम का रीजन है, और अगर आप वहाँ पे इस तरीके का डेवलपमेंट करते हो तो वो बहुत ज़्यादा नुकसानकारी होगा, न केवल अंडमान एंड निकोबार को बट ओवरऑल जो, अ, इकोलॉजी इन्वायरमेंट वाला पार्ट है उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा रहेगा, ठीक है। तो I hope you got clarity regarding that. अब देखो इससे हमको अंडरलाइनिंग एक, एक चीज़ देखने को मिल जाती है, वो है अंडमान एंड निकोबार का मैप। बहुत इंपॉर्टेंट है मैप एक्सरसाइज। इस बार भी लोकेशन के 3 से 4 क्वेश्चन थे। अ, जो लोग हमारे कोर्स में जुड़े थे मैंने उनको दिखाया था पिछली बार हुंडरू और ये सारी चीज़ें भी मैंने आपको दिखाई थी। और इनफैक्ट, अ, जो मंगाड़ू जो, अ, लोकेशन थी मेगालिथिक, अगर आपने अपने नोट्स चेक कर लें तो मंगाड़ू, अ, मैंने आपको मेगा वो, अ, साइट भी लिखाई थी, है ना। तो इस तरीके से अपन मैप में हमेशा से, मैंने हमेशा से काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया है। नॉर्थ सी आप लोग चश्मदीद गवाह रहे होंगे कि नॉर्थ सी मैंने पूरा आपको बताया था। तो बस वही है, मैंने आपको बताना कि जो आप अगर आप ट्रस्ट कर रहे हैं तो आप ट्रस्ट करिएगा, आपकी सारी चीज़ें हम कवर कर रहे हैं, आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है अगर आप ढंग से पढ़ लें तो, ठीक है। बस इसी को रिवाइज करो, एक सोर्स को रिवाइज करो, एक सोर्स को 10 बार पढ़ लो, उसके बाद आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है।
स्टार्ट करेंगे इस मैप को तो सबसे ऊपर आपको कोको चैनल दिख रहा होगा। तो पहले तो कोको चैनल दिमाग में रखना कि नॉर्थ अंडमान के ऊपर वाला पार्ट है। अब अंडमान की अगर मैं बात करूं तो अंडमान चार भागों भागों में विभाजित है। आ, सबसे पहला पार्ट है नॉर्थ अंडमान, उसके बाद है मिडिल अंडमान, फिर साउथ अंडमान और फिर है लिटिल अंडमान, ठीक है ना। तो लिटिल अंडमान ऐसे सुनने में नहीं लगता कितना नीचे होगा, लेकिन Little Andaman is the lowest part of Andaman. तो नॉर्थ अंडमान ऊपर, मिडिल अंडमान बीच में, फिर साउथ अंडमान और फिर लिटिल अंडमान, ठीक है ना। अब एक और चीज दिखेगी आपको यहाँ पे कि साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में आपको डंकन पैसेज दिख रहा होगा। साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में डंकन पैसेज दिख रहा होगा। साउथ अंडमान में आपको पोर्ट ब्लेयर दिख रहा होगा जो उसकी कैपिटल है, ठीक है ना। तो ये कुछ कुछ फैक्ट्स हैं। अब यहाँ पे आपको कुछ आइलैंड्स दिख रहे होंगे, जैसे स्वराज द्वीप, पहले इसका नाम था हैवलॉक आइलैंड, then शहीद द्वीप, पहले इसका नाम था नील आइलैंड, then इधर नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड, इसका नाम था पहले रॉस आइलैंड, है ना। बोस आइलैंड है तो रॉस आइलैंड है, नील आइलैंड है तो शहीद आइलैंड है, है ना। तो ये इस तरीके से भी याद रख सकते हैं। नील में भी बड़ी की मात्रा है, शहीद में भी बड़ी की मात्रा है, बोस में भी ओ की मात्रा है, रॉस में भी ओ की मात्रा है, देन स्वराज द्वीप में हैवलॉक, ठीक है ना। तो स्वराज द्वीप हैवलॉक तो याद ही रहेगा। तो इस तरीके से आप याद रखिए इस चीज को, ठीक है ना। बैरन आइलैंड आपको दिख रहा होगा ऊपर, उधर मिडिल अंडमान के सामने दिख रहा होगा अंडमान वाले पार्ट में। नॉर्थ अंडमान और इधर मिडिल अंडमान के नीचे आपको आउट्रम आइलैंड भी दिख रहा होगा। आउट्रम आपको 1857 के जब आप वो बैटल पढ़ेंगे ना अठारह सौ सत्तावन का, तो आउट्रम का नाम आपको मिलेगा वो कि किन्होंने क्रश किया था रिवोल्ट को, उनमें से एक आउट्रम भी था। और इधर फिर एक इंपॉर्टेंट चीज ये है कि 10 डिग्री चैनल जो है वो अंडमान को निकोबार से सेपरेट करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि 10 डिग्री चैनल जो है वो अंडमान को निकोबार से सेपरेट करता है और लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में है 10 डिग्री चैनल। तो निकोबार वाला पार्ट का सबसे ऊपर वाला पार्ट क्या है, कार निकोबार। तो अंडमान और लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में है 10 डिग्री चैनल, तो ये भी आप याद रखिएगा। देन यहाँ पे आपको समब्रेरो चैनल दिख रहा होगा, कार निकोबार और ग्रेट निकोबार के बीच में समब्रेरो चैनल है और ग्रेट निकोबार के नीचे आपका ग्रेट चैनल जो कि जहां पे फिर इंदिरा पॉइंट लाई करता है। तो कार निकोबार और यहाँ पे आपका ग्रेट निकोबार के बीच में आपका सोम्ब्रेरो चैनल पड़ता है। तो ये रहा मैप अंडमान एंड निकोबार का। आई होप मैंने आपको पूरा अच्छे से समझा दिया हो, आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। इससे ज्यादा आपको जानने की जरूरत नहीं है इस मैप में, है ना। और मत इसमें सोचना कि और मैं सारे वो जगह याद कर लूँ, है ना, इतना भी काफी है। अगला टॉपिक यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे है spending on the nuclear arms source as global tension swell. अब यहाँ पर देखो बात चल रही है किस तरीके से जो कंट्रीज हैं, जो न्यूक्लियर वेपनरी वाली कंट्रीज हैं, वो किस तरीके से उन्होंने जो न्यूक्लियर वॉरफेयर है उसमें अपना काफी ज्यादा बजट बढ़ा दिया है और काफी ज्यादा खर्चा भी कर रहे हैं, ठीक है ना। Many spendings are on the nuclear weaponry only. तो रिपोर्ट आई है बेसिकली यहाँ पे दो रिपोर्ट्स का यहाँ पे बेसिक लिया गया है। पहला है आई कैन जो है international campaign to abolish nuclear weapons.
I can, ये आई सी ए डबल एन नहीं है, आई सी ए डबल एन जो है वो आपका वेबसाइट्स और यू आर एल से रिलेटेड है। आई सी ए एन जो है आपका वो है international campaign to abolish nuclear weapons, international campaign to abolish nuclear weapons. तो लिख लो I can, international campaign to abolish nuclear weapons. और यहाँ पर रिपोर्ट है, एक दूसरी रिपोर्ट आती है सिप्री की, जिसको हम बोलते हैं Stockholm international peace research institute, ठीक है ना, Stockholm international peace research institute बोलते हैं, इसकी भी रिपोर्ट आती है जो कि वेपनरी से रिलेटेड ही है। अब I can की अगर मैं आपको बात करूं, international campaign to abolish nuclear weapons, तो it's a coalition of non governmental organisation. किसका कोलिएशन है ये? नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस का कोलिएशन है जो कि प्रमोट करती हैं adherence and implementation of the United Nations clear nuclear weapon ban treaty, United Nations nuclear weapons ban treaty. तो ये जो I can है ना, international campaign to abolish nuclear weapon, ये एक कोलिएशन है नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन का, एनजीओज का, और ये कहती है कि भैया यूनाइटेड नेशंस की जो न्यूक्लियर वेपन्स बैन ट्रीटी है उसका फॉलोइंग किया जाए। अब देखो ये यूनाइटेड नेशंस की न्यूक्लियर वेपन बैन ट्रीटी क्या है, है ना, ऑब्वियसली बात है ये भी एक नया टॉपिक है। तो ये न्यूक्लियर वेपन बैन ट्रीटी जो है 2017 में क्या हुआ था, I can और उसके पार्टनर्स ने ही बहुत ज़्यादा कंट्रीज को वहाँ पे लॉबिंग की और वहाँ पे जाकर के इन्होंने एक लैंडमार्क ग्लोबल, अ, एग्रीमेंट करने में सफल रहे, जो कि है for banning of the nuclear weapons. इसको कहा जाता है treaty on prohibition of nuclear weapon, treaty on prohibition of nuclear weapon, TPNW बोलते हैं, TPNW, treaty on the prohibition of nuclear weapons. और ये फोर्स में आई थी 22 जनवरी 2021 को, तो it entered into force on 22 January 2021। आ, इसकी अगर हम बात करें तो it prohibits the nations from developing, testing, producing, manufacturing, transferring, possessing, stockpiling, using और threat-, threatening to use the nuclear weapons और allowing nuclear weapons to be sang-, uh, stationed, uh, on their territory. It also prohibits them from assisting, encouraging और inducing anyone to engage in any of these activities, ठीक है ना। ऑब्वियसली बात है सारी चीजें बैंड है, लेकिन याद रखना 2021 में फोर्स में आया। बड़ा सवाल ये कि क्या भारत इसका मेंबर है, तो no, India is not a signatory to TNPW। भैया हमने, अ, हम एनएसजी के नहीं है, हम एनपीटी के नहीं है, हम सीटीबीटी के नहीं है, हम इसके भी नहीं है, ठीक है ना। तो all these things are important. I hope you got clarity regarding that. अगला जो टॉपिक है वो है इनुइट, अ, पोलार बियर हंटर्स। तो कुछ ग्रीनलैंड में जो इंडिजिनस पीपल रहते हैं उनको इनुइट पीपल बोलते हैं, इन इनुइट। तो बस इसी को बताना था मेरे को आपको इनुइट के बारे में। They are Greenland's, uh, indigenous people, member of the indigenous people of, uh, actually तीन जगह पे है, कनाडा, ग्रीनलैंड, अलास्का। और, uh, इनुइट जो है they are the people, they are polar hunters, polar bear hunters there and they live on very thin ice, they are living on very thin ice. अब यहाँ पे बात चल रही है। अब एक और यहाँ पे है, एक फियॉर्ड का नाम है, अ, इट्टो कोर्तो कोर्तोर्मिट, इत्तो कोर्तोर्मिट, देखो लिखा है ना, it is the world's biggest fjord on the frozen east coast region, uh, of Greenland. तो ये ग्रीनलैंड में ही है, वर्ल्ड का बिगेस्ट फियॉर्ड है। फियॉर्ड क्या होता है, देखो क्या होता है फियॉर्ड का, फ्यॉर्ड ऐसा होता है कि जैसे मान लो बर्फ पिघल के जा रही है, है ना, ग्लेशियर्स जैसे आपके जा रहे हैं, तो ग्लेशियर क्या होता है आपके मूव करते करते से पानी के पास पहुंच जाते हैं। अब क्या होता है कि ये, ये जब पानी क्या होता है, जब ये वाला पार्ट पिघल जाता है ना, तो पा-, पानी का एक इनलेट की तरह ये लगने लगता है। They look like जैसे बर्फ रहती है उसके बाद जस्ट पानी शुरू हो जाता है, तो it looks like the inlet of water. तो जब इनलेट ऑफ वाटर जो होता है ना, उसी को हम फियोर्ड बोलते हैं। Inlet of water is known as fjord only, है ना। ये मतलब आपका एक जो फीचर है ये, ये हमेशा बर्फ वाली रीजन्स में आएगा, परमाफ्रॉस्ट वाली रीजन्स में आएगा, ग्लेशियल टोपोग्राफी का ही पार्ट है। और याद रखें इत्तोकोर्टोर्मित जो है ये आपका वर्ल्ड का बिगेस्ट फियोर्ड है। तो I hope you got clarity regarding that as well, and this is the region which is there in Greenland Denmark, है ना। इत्तोकोर्मिट जो है वो आपका ग्रीनलैंड डेनमार्क का पार्ट है। I hope you got clarity regarding that as well. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल है जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। तो you can move ahead with me. अब यहाँ पे जो है बात चल रही है ईयू के कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट टैक्स की, कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म या सीबीएएम जिसको बोलते हैं, कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म। तो ये क्या करेगा, ये इंपोज करेगा सीओ टू एमिशन फीस। क्या इंपोज करेगा? CO2 यानी carbon dioxide emission fees impose करेगा on the imports of to the EU. अगर यूरोपियन यूनियन में कोई चीज इंपोर्ट की जा रही है, uh, दूसरी कंट्री से, जैसे कि steel, cement, aluminium, fertiliser, electricity, hydrogen, है ना, unless the exporting nation has equal CO2 pricing policies. अगर दूसरे कंट्री में भी CO2 पॉलिसी, जो प्राइसिंग पॉलिसीज है वो सेम है एज द ईयू, तब तो नहीं लगेगा। बट अगर आपकी वो पॉलिसी सेम नहीं है CO2 pricing की पॉलिसीज एज द ईयू, तो आपको एक टैक्स देना पड़ेगा। मतलब आप एक्सपोर्ट तो करोगे ही, आपको टैक्स भी देना पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या होगा कि CO2 फीस लगाई जाएगी। जो भी क्या क्यों ऐसा कर रहे हैं बेसिकली, ताकि जो ये steel, cement, aluminium, fertiliser, electricity, hydrogen, ये जो है इनके प्रोडक्शन के लिए जो कार्बन एमिशन है उसको कम किया जा सके। तो एक्चुअली ईयू चाहता है कि ऐसे प्रोडक्ट्स जिसमें कार्बन एमिशन ज़्यादा है उनमें फीस लगाई जाए, है ना। तो that is the thing which that is a sort of green penalty which is there, है ना। तो ये काफ़ी अनइकोनॉमिकल हो जाएगा। यही ब्रिटिश बोल रहे हैं कि भैया हमारे लिए तो बहुत अनइकोनॉमिकल हो जाएगा, हम शिफ्ट ही नहीं कर पा रहे हैं रिन्यूएबल में, फिर नहीं कर पाएंगे, है ना। तो that is the thing which is there. I hope you got clarity. बस अपने को तो कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म के बारे में जान के रखना है और ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, ठीक है। आ, यहाँ पे बात चल रही है कि गवर्नमेंट जो है अपने 100 दिन का प्रोग्राम रिलीज करने वाली है, तो हो सकता है उसमें national mission on oil seeds भी आ जाए। National mission on oil seeds के अंतर्गत एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री जो है वो टारगेट करेगी कि प्रोडक्शन रेस किया जाए by another 2 to 3 million tons by by twenty twenty five twenty six, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट चीज़ याद रखिएगा। हालांकि अभी चूंकि हंड्रेड डेज प्रोग्राम रिलीज नहीं हुआ तो हम उसमें कुछ भी कहना सही नहीं रहेगा, but that is one thing which you can say. IFC to fund the Brookfield solar power project in Rajasthan. तो याद रखिएगा, पहले तो ब्रुकफील्ड एसेट मैनेजमेंट जो है, ब्रुकफील्ड एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी है जिसका एक प्रोग्राम स्टार्ट होगा, पावर प्रोजेक्ट स्टार्ट होगा जो फंडिंग कर रही है राजस्थान में, ठीक है ना। It is funding the Rajasthan power project और ये लगभग एक 550 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट है बीकानेर राजस्थान में, ब्रुकफील्ड एसेट मैनेजमेंट कंपनी को कर रही है, ठीक है ना। अब आईएफसी इसको फंड करेगा। आईएफसी क्या है उसके बारे में देख लेते हैं। IFC is International Finance Corporation. IFC क्या है? इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन है, एक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन है दैट जो कि सपोर्ट करता है development in less developed countries. Less developed countries में डेवलपमेंट सपोर्ट करता है, इनकरेज करता है प्राइवेट सेक्टर की ग्रोथ को, इसीलिए ब्रुकफील्ड को पैसा दे रहा होगा ना। मेंबर की बात करें तो IFC is a member of World Bank Group, World Bank Group का हिस्सा है। हेडक्वार्टर इसका वॉशिंगटन में है। मिशन है to promote private sector development to reduce poverty in developing countries. Developing countries में पॉवर्टी को रिड्यूस करने के लिए ये प्राइवेट सेक्टर्स को प्रमोट करता है, इसीलिए ब्रुकफील्ड को प्रमोट कर रहा है, ठीक है ना। और ये प्राइवेट कम इंटरप्राइजेस को लोन देता है, इक्विटी देता है, ट्रेड फाइनेंस देता है, ये सारी चीजें देता है, है ना। तो I hope you got clarity regarding that as well. And focus area इसका infrastructure, manufacturing, agri business, services, financial markets, ये सारी चीजें हैं। I hope you got clarity regarding that as well. IFC जो है आपका वो वर्ल्ड बैंक ग्रुप का हिस्सा है, ये भी याद रखना, ठीक है ना। तो that is a thing which is important. I hope you got clarity regarding that. अब अगला जो यहाँ पर टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो है law on the mercenaries in war zone. Actually हुआ क्या है कि दो हमारे इंडियन भाई जो थे उनकी डेथ हुई है यूक्रेन रशिया के वॉर में। वो लड़ रहे थे वहां से। क्यों लड़ रहे थे भाई? क्योंकि गरीबी इतनी है। रशिया ने वहां पे इश्तेहार निकाला कि भाई जो लोग लड़ना चाहते हैं हमारी तरफ से आके लड़ो, बेचारे देखो गरीबी इतनी है, अनएम्प्लॉयमेंट इतना है कि लड़ना पड़ता है। तो देखो ऐसे लोगों को मर्सिनरीज कहा जाता है। That is the one thing which you can learn from this news article कि मर्सिनरीज क्या है। मर्सिनरीज में एक डिफरेंस होता है आर्मी वालों से। आर्मी वाले अपने पेट्रियोटिज्म के कारण लड़ते हैं, आर्मी वाले लड़ते हैं अपने कंट्री को बचाने के लिए। आर्मी वाले को का एक अलग वो रहता है, मतलब जो कॉम्बेटेंट होते हैं आर्मी के या जो लोकल मिलिट्री रहती है उनके उनका रीज़न अलग होता है लड़ने का। उनका रीज़न रहता है देश को बचाना, यूनिटी इंटीग्रिटी ऑफ कंट्री, उनका रीजन रहता है पेट्रियोटिज्म, ये सारी चीज़ें। जो मर्सिनरीज होते हैं they are they are they are not fighting for that, they are fighting for the money. Mercenaries fight for the money. तो ये एक तरीके से मर्सिनरीज यही है, ठीक है ना। That is one thing which is there. अब यहाँ पे ऑथर ने इस आर्टिकल में केवल दो तीन चीजें बताई। एक तो मर्सिनरीज की डेफिनेशन बताई जो मैंने आपको, मर्सिनरीज कौन होते हैं मैंने बताया। एक इशू बताया, इशू ये बताया कि कोई रूल कोई लॉ क्यों नहीं बन पाया मर्सिनरीज के ऊपर अभी तक प्रॉपर, क्योंकि दिक्कत यह है कि आ, कोई प्रॉपर डेफिनेशन नहीं है। There is no proper definition of the mercenaries, ठीक है ना। तो that is one thing which is there. I hope you got clarity regarding that as well. यहाँ पे देखो कुछ चीज़ें हैं। <clears throat> अफ्रीका में जो लिया है, अफ्रीका में क्या किया है, Organisation of African Unity Convention for the Elimination of Mercenaryism in Africa 1977 में उन्होंने किया था, है ना। आ, 1977 में अफ्रीका में किया गया था elimination of mercenaryism in Africa. तो that is one thing which you can, uh, make, uh, hold of. अब यहाँ पे ये चीज़ आप लिख सकते हो, ठीक है ना। आ, बाकी तो देखो इस आर्टिकल में इतना कुछ खास नहीं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पूछा जाए। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मर्सिनरीज के बारे में पूछ सकता है कि मर्सिनरीज क्या होते हैं, है ना। आ, ये, ये एक चीज़ आप याद रख सकते हैं मर्सिनरीज के बारे में कि डेफिनेशन क्या होती है, और बाकी जब बाकी कुछ नहीं है ना, बाकी ज़्यादा कुछ नहीं। यहाँ पे देखो लिखा है जो मैंने आपको बताया, distinction between conventional combatant and mercenaries is fundamental corner stone. Combatant is typically a member of the armed forces and whereas mercenaries recruited from third party state. तो मर्सिनरी हमेशा थर्ड पार्टी स्टेट से आता है और बाकी वो आर्म्ड, आर्म्ड स्टेट के रहते हैं। Mercenaries usually engage in hostilities motivated primarily by personal gains. तो वो पर्सनल मोटिव होता है, मनी मोटिव होता है, और आर्मी वाला जो होता है उसका पैट्रियोटिज्म, ये सब मोटिव रहता है। चैलेंज मैंने आपको बता दिया कि इसकी कोई क्लियर डेफिनेशन नहीं है, इसलिए कोई लॉ प्रॉपर नहीं बन पा रहा है, इंटरनेशनल लॉ, है ना। हालांकि अपने अपने लोगों ने अपने अपने लॉ बनाए, इंडियंस को बनाने की ज़रूरत है ताकि इंडियंस की जान बताई, बचाई जा सके इस तरीके से, है ना। कैसे आप लॉ बना सकते हो, जैसे कि आपको अगर फॉरेन जाना है, वॉर जोन में जाना है, तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, है ना, वेटिंग लेनी करनी पड़ेगी पहले। तो ये सब ऐसे कुछ लॉज आप बना सकते हो। तो I hope you got clarity regarding that as well. So that is it for the day. I hope you liked our video. Please like and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you. Have a nice day.